हेलो फ्रेंड मैं रॉबिंसकुमार नौकरीडेली.com के इस यूटुब चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ फ्रेंड इस चैनल पर मैं समय समय पर आपके लिए सरकारी नौकरी से रिलेटेड और एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो सेयर करता हूँ तो अगर आप इस चैनल पर पहली वार आए हैं तो यह सारे वीडियो देख लें और पसंद आने पर सब्सक्राइब बेटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करें और साथे साथ बेल आइकन पर भी क्लिक करें जिससे आने वाले सारे अपडेट्स डिरेक्ली आपको नोटिफाई किया जा सके तो आए फरेंट देखते हैं आज की सेशन में मैंने आप लिए कौन सी जॉब नोटिफिकेशन चुनी है कैनरा बैंक रिक्रूट्मेंट नोटिफिकेशन 2018 प्रोविशनरी ओफिसर्स के पोस्ट है 450 वैकेंसी है और कैनरा बैंक हेड़कॉर्टर बैंगलोर करनाटका के लिए ये जॉब वैकेंसी आई वी है फ्रेंड तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस जॉब के लिए क्या क्या रिक्वाइर्मेंट है और आप इसके लिए कैसे अप्लिकेशन अपना सब्मिट करा सकते हैं सबसे पहले एड़ुटिजमेंट नंबर की बात करते हैं सीवी स्लेश आर पी स्लेश टू स्लेश टू तो तो तॉजन सेवंटीन और ओनलाइन रेजिस्टेशन जो स्टार्ट है फ्रेंड वो नौ जन्वरी दोहजार अठार से स्टार्ट हैं 31 जन्वरी दोहजार अठार इसकी लासट डेट होगी ऑनलाइन टेश्ट जो होने हैं वो चार मार्च दोहजार अठार से स्वरू होंगे प्रोविस्टनरी ओफिसर्स के पोश्ट है अन्रेजब्ड केटेग्री में 237 पद हैं OVC केटेगरी में 121 पद हैं HC केटेगरी में 67 पद हैं और HT केटेगरी में 35 पद है इस प्रकार टोटल नमबर अब जो वैकेंसी जाए वो 450 है इसके लोफ पे 23,700 से लेके 12,020 रुपए तक eligibility terms की बात करते हैं minimum 20 साल से 30 साल की आपकी उम्र होनी चाहिए 1 January 2018 को आपकी उम्र की गर्णा होगी Education, graduation होना चाहिए आपके पास minimum 60% marks होना चाहिए SCHT या PWD केटेगरी की candidates हैं तो आपके 55% marks भी होंगे तो आप इसके लिए eligible है और selection process में आपको objective test पास करना होगा उसके बाद group discussion और interview application fee, unreserved or OBC category के लिए 708 रुपए SCHT और PWD candidates के लिए 108 रुपए सिर्फ online mode of payment के तुरू आप इसका application submit करा सकते हैं application fee submit करा सकते हैं आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कहना चाहूंगा कि आप इस download the advertisement button पर क्लिक करके advertisement को download करें और उसे carefully पढ़ लें उसके बाद ही register online button पर क्लिक करें और अपना application form फिल करें उसके बाद अपना fee pay कर दें और जो भी receipt या complete application form आपको मिलता है उसे सम्हाल के रखेंगे वो आपको काम आएगा इस job notification से related जो भी जरूरी links हैं मैं वो इस video के description box में provide करा दूँगा और अगर आप इस job के लिए eligible हैं इंट्रेस्टेड हैं तो जल्दी से जल्दी application करें सब्मिट करेंगे और इस video को अपने दोस्तों के साथ जरूर सेयर करें हो सकता है यह video उनके लिए उनके करियर के लिए helpful साबित हो मिलते हैं अगले video में तब तक के लिए good bye